अस्सलाम वालेकुम, welcome back to another video. उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सी फ़िश की एक recipe जिसको कहते हैं tempura fish. सो ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही डिफरेंट स्टाइल में हम रेडी करेंगे। So let's start the recipe. सबसे पहले यहाँ पे जी वन के जी हमने फ़िश ले ली है, जिसको हमने धो के और स्ट्रेन कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दही। ऑलमोस्ट टू टेबल स्पून हम इसमें दही इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे वन टेबल स्पून। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन लेमन जूस। अगर आपके पास दूसरे वाला हो, बॉटल वाला हो, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश यूज़ करें। ऑलमोस्ट दो से तीन नींबू का जूस आपने इसमें ऐड करना है। उसके बाद जी हम यहाँ पे नेशनल का फ़िश मसाला इस्तेमाल करेंगे। इसमें ऑलमोस्ट टू टेबल स्पून मैं यहाँ पे फ़िश मसाला ऐड करूँगी। हल्दी डालेंगे, चिली सॉस डालेंगे one tablespoon and then यहाँ पे हमारे पास सोया सॉस है, वन टेबल स्पून हम इसमें सोया सॉस ऐड करेंगे। उसके बाद जी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे
और मैरिनेट करने की करके हम इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। यहाँ पे जी हमने ऑल पर्पज़ फ्लोर लिया हाफ़ कप, इसमें हमने ब्लैक पेपर और सॉल्ट ऐड करना है फॉर टेस्ट। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी, ऑलमोस्ट क्वार्टर कप या हाफ़ कप से थोड़ा सा ज़्यादा, और इसको अच्छे से करेंगे मिक्स। हम इसका बनाएंगे एक बैटर, स्मूदी टाइप बैटर बनेगा। ये भी बहुत थिक है, इसमें मज़ीद पानी ऐड करेंगे और इसको पतला सा हम बैटर रेडी करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे, कोई भी गुठली वगैरह नहीं बननी चाहिए मैदे में। सो यहाँ पे जी इस कंडीशन में हमें जो मैदा है वो चाहिए। अब यहाँ पे मैरिनेटेड फ़िश हम लेंगे, इसको कोट करेंगे मैदे में इस तरीके से, जस्ट वन कोट। एंड इसके बाद हम इसको डिप करेंगे ऑयल में फ्राई करने के लिए। ऑयल हमारा जी मीडियम हीट पे फ्राई गर्म हो चुका है और मीडियम हीट पे ही हम इसको पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे। पाँच मिनट के बाद हमने इसको टर्न करना है। जब आपको लगे कि इसके जो हमने बैटर लगाया है वो अच्छे से कुक हो चुका है ऊपर से, तो हम उसके बाद इसको करेंगे। यहाँ पे जी हमने उसी मैदे में यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्चें मैं ले रही हूँ और इसको भी हम इसके बीच में ऐड कर देंगे ताकि ये भी क्रिस्पी सी, हमने इसको भी साथ फ्राई करना है।
सो यहाँ पे जी हमारा जो फ्राइंग का प्रोसेस है वो जारी है। इसको हम फ्राई करेंगे ऑलमोस्ट 10 से 12 मिनट के लिए, अच्छे से क्रिस्पी होने तक के लिए हम इसको फ्राई करेंगे। सो जैसे ही इसका रेड सा कलर आएगा तो हम इसको निकाल लेंगे। यहाँ जी हमारी फ़िश मज़ेदार सी रेडी हो चुकी है।
उम्मीद करती हूँ मेरी recipe आपको ज़रूर पसंद आई होगी। ट्राई कीजिए, मुझे फ़ीडबैक देना मत भूलिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नई recipe के साथ। तब तक मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मेरे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।